हेलो दोस्तों, मैं कृष्णा साव और आप लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं kia carens की prestige variant के बारे में। तो दोस्तों, चैनल में नए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करना मत भूलें। तो चलिए इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इस गाड़ी की इंटीरियर एक्सटीरियर के बारे में। तो दोस्तों, हम लोग बात कर लेते हैं इस गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल से। तो बॉक्सी नज़र में दिखने वाला है इसका फ्रंट प्रोफाइल। सबसे पहले अपने को देखने को मिलेगा किया के लोगों के साथ यहाँ पर signature tiger face radiator grille, जो कि काफ़ी प्रीमियम सा ग्लोसी ब्लैक में अपने को देखने को मिल जाता है। यहाँ पर प्यारा सा सिल्वर का कट नज़र आने वाला है। डीआरएल्स की मैं बात करूँ तो यहाँ पर star map LED DRLs देखने को मिलता है। उसके नीचे में अपने को हेडलैम्प देखने को मिलता है, जो कि crown jewel LED headlamps यहाँ पर रहने वाला है। उसी के नीचे में अपने को सामने का चार्ट हो सेंसर देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही ज़रूरी है इस गाड़ी के लिए। उसके बाद यहाँ पर सिल्वर के साथ मैट ब्लैक में बम्पर देखने को मिल जाएगा। ग्राउंड क्लियरेंस की मैं बात करूँ तो अच्छा खासा इसमें ग्राउंड क्लियरेंस अपने को मिलने वाला है। अब जान लेते हैं इस गाड़ी की साइड प्रोफाइल के बारे में। सबसे पहले मैं यहाँ पर देखूँ तो टायर साइज़ अपने को मिलता है एक सौ पंचानवे बटे पैंसठ आर पंद्रह का। इसमें पंद्रह इंच का स्टील व्हील कवर मिल जाता है और उसी के साथ यहाँ पर ग्लोसी ब्लैक के साथ स्पोर्टी लुक्स दिखने के लिए ब्लैक कलर का पट्टी देखने को मिलता है। आपको यहाँ पर बॉडी कलर साइड इंडिकेटर के साथ ओआरवीएम देखने को मिलता है। उसके साथ सिल्वर फिनिश के साथ आपको रूफ रेल्स यहाँ पर रहने वाला है। अब चल लेते हैं इस गाड़ी के रियर में और जानते हैं रियर में अपने को क्या-क्या मिलने वाला है। सबसे पहले हम लोग रूफ की मैं बात करूँ तो आपको वाइट में रूफ देखने को मिलेगा, शार्क एंटीना वाइट में रहने वाला है। स्पॉइलर की मैं बात करूँ तो साइड साइड से ब्लैक और ऊपर में वाइट का रहने वाला है स्पॉइलर। किया का लोगो प्यारा सा यहाँ पर रहने वाला है। यहाँ पर प्यारा सा carens की बेजिंग लगा हुआ मिलता है। Star map LED tail lamps यहाँ पर मिलने वाला है। उसी के साथ यहाँ पर हम लोग देखें तो नंबर प्लेट लगाने का भी अच्छा जगह भी मिल जाता है। और इसमें आपको रियर में silver bumper garnish diamond carving pattern देखने को मिलता है, जो कि बहुत स्पोर्टी लुक नज़र आने वाला है। प्यारा सा कैमरा यहाँ पर छुपा हुआ देखने को मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की मैं बात करूँ तो इसमें आपको 45 लीटर का पेट्रोल टैंकी मिल जाएगी। तो अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के बूट स्पेस के बारे में। इसमें आपको 216 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलता है और यहाँ पर आप कुछ टूल्स आपको देखने को मिल जाएगा।
जो कि कुछ इस प्रकार का डिक्की बना हुआ है। आपको इस तरफ लाइट भी देखने को मिलता है और कुछ कुछ कैरी बैग को अटकाने का भी जगह आपको मिल जाएगा रियर में बूट के पास। यहाँ से बूट बंद कर लेते हैं। अब चलते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर में और जानते हैं इंटीरियर में अपने को क्या क्या मिलने वाला है, क्या कुछ खास है। सबसे पहले डोर ओपन करते हैं और जानते हैं इस गाड़ी की डोर के बारे में। इसमें आपको डुअल टोन में डोर देखने को मिलता है, जो कि ब्लैक और ब्राउन के साथ रहने वाला है। देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम लेदर यूज हुआ है इसमें। प्यारा सा कट बना बनकर ग्लोसी ब्लैक के साथ सिल्वर का बेजिंग कुछ इस प्रकार का दिखता है इसमें हैंडल बार वगैरह में। यहाँ पर आपको मिल जाता है चारों पावर विंडो का कंट्रोल्स, ओ आर बी एम्स का control, child lock, child unlock का ऑप्शन। यहाँ पर आपको मिलता है अम्ब्रेला होल्डर और बॉटल होल्डर। यहाँ पर आपको बॉस का स्पीकर देखने को मिल जाता है। उसी के साथ अंदर चलते हैं। यहाँ पर आपको सीट एडजस्ट करने का भी ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। काफ़ी प्रीमियम सीट इसमें का रहने वाला है। देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का इसका इंटीरियर डुअल टोन में इंटीरियर रहने वाला है। अब बात करते हैं इस गाड़ी के अंदर में बैठ के और आपको भी दिखाते हैं इस गाड़ी का फुल इंटीरियर कैसा है उसको। अब मैं बैठ गया हूँ इस गाड़ी के स्टीयरिंग के पास। इसमें आपको कितना सारा कंट्रोल्स मिलता है, प्यारा सा सिल्वर लुक के साथ स्टीयरिंग रहने वाला है। इस तरफ आपको वॉल्यूम अप डाउन का कंट्रोल्स, मोड का कंट्रोल्स मिल जाता है और इस तरफ भी कुछ कंट्रोल्स रहने वाला है। प्यारा सा किया का लोगो सिल्वर के साथ, एयरबैग के बेजिंग के साथ देख सकते हैं। प्यारा सा यहाँ पर सिल्वर का बेजिंग देखने को मिलता है। इस तरफ आपको वाइपर्स की कंट्रोल देखने को मिल जाएगी और इस तरफ आपको लाइटिंग की कंट्रोल्स देखने को मिल जाएगी। चार दशमलव दो इंच का इसमें full segment LCD cluster advance technology के साथ आपको इसमें देखने को मिलेगा, जो कि बहुत सारे कंट्रोल्स इसमें मिला हुआ है। इसमें टायर प्रेशर, स्पीडोमीटर, टाइम और एक तरफ इसमें आपको दिखाता है स्पीड कितना चल रहा है और एक तरफ आपको दिखाता है इसमें आरपीएम, जो कि इस साइड आपको आरपीएम देखने को मिल जा रहेगा। और अभी डिक्की ओपन है इसीलिए रेड का सिंबल नज़र आ रहा है। आठ इंच का इसमें इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलता है, जो कि एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले समेत आता है। बहुत प्यारा सा इंफोटेनमेंट सिस्टम है, जो कि बहुत सारे इसमें कंट्रोल्स अपने को देखने को मिलता है। डुअल टोन में इसका डैशबोर्ड रहने वाला है, जो कि हॉट टच में डैशबोर्ड इसका रहने वाला है। इस तरफ की मैं बात करूँ तो प्यारा सा एसी वेंट्स छोटा सा इसमें रहने वाला है। कुछ इस प्रकार के इसमें सारा हज़ार्ड लाइट का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर एसी का कंट्रोल करने का ऑप्शन देखने को मिलता है।
यहाँ पर पीछे का डिक्की ओपन करने का भी ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। और आपको इसमें दोस्तों देख सकते हैं इसमें प्यारा सा सिल्वर कलर का बेजिंग देखने को मिलता है जो कि लुक बढ़ा देता है। यह रहा छोटा सा ग्लो बॉक्स इस गाड़ी का, प्यारा सा छोटा सा ग्लो बॉक्स। आपको इसमें मिलने वाला है एक सौ बीस वालों का charging socket, USB port, type C lighting और कुछ इस तरफ कंट्रोल्स आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखें तो सिक्स स्पीड गियर बॉक्स अपने को मिलने वाला है। इस तरफ हैंड ब्रेक्स और यहाँ पर आर्मरेस्ट रहने वाला है, जो कि कुछ नकली नकली सा मेरे को आर्मरेस्ट लगा इस गाड़ी का। और उसके बाद उसके आगे देखें तो यहाँ पर कप होल्डर भी अपने को मिल जाएगा। देख सकते हैं ऑल ओवर डुअल टोन में इसका इंटीरियर रहने वाला है, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, बड़ा गाड़ी में बैठे हैं जैसा। यहाँ पर हेलोजन लाइट्स देखने को मिल जाएगा। सबसे अच्छा बात इसमें सन ग्लास होल्डर भी अपने को मिलने वाला है। दोस्तों अब चलते हैं इसके थर्ड रो में और जानते हैं क्या कुछ खास रहने वाला है। सबसे पहले डोर ओपन कर लेते हैं। डोर डुअल टोन का रहने वाला है। प्यारा सा डिजाइन कट का यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बॉटल होल्डर के साथ यहाँ पर आपको मिल जाता है। पीछे जाने का ऑप्शन, यहाँ से सीट नीचे करेंगे तो अंदर जाने का रास्ता यहाँ से मिल जाता है। और देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का इसका सेकेंड रो में कैसा है। यहाँ से आपको एसी वेंट्स देखने को मिलता है, जो कि हेड के ऊपर में एसी वेंट लगा हुआ है। यहाँ पर हेलोजन लाइट के साथ ये रहा एसी के कंट्रोल्स का। यहाँ पर दो ठो चार्जिंग का ऑप्शन भी मिल जाता है। मोबाइल रखने का भी जगह यहाँ पर अच्छा खासा मिलता है। और इस गाड़ी की सीट क्वालिटी की मैं बात करूँ तो काफ़ी प्रीमियम सा सीट क्वालिटी मेरे को नज़र आता है। सनसेट भी यहाँ पर मिल जाता है। और इस गाड़ी की थर्ड में देखें तो कुछ इस प्रकार का इसका थर्ड का सीटिंग एरिया ऐसा नज़र आता है। यहाँ पर भी दो दो तीन तीन ठो चार्जिंग सॉकेट दिया गया है। एसी वेंट्स भी यहाँ के सिर के ऊपर में मिल जाता है। काफ़ी प्रीमियम से इसका थर्ड रो भी रहने वाला है। देख सकते हैं आप लोग कुछ इस प्रकार का थर्ड रो है। दोस्तों इस गाड़ी की हेड रेस्ट और थाई सपोर्ट की मैं बात करूं तो थाई सपोर्ट मेरा अच्छा है। मेरे हाइट के हिसाब से थाई सपोर्ट और लेग सपोर्ट काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। कुछ इस प्रकार का इसका इंटीरियर रहने वाला है। देख सकते हैं आप दोस्तों, आप लोग कैसे लग रहा है इस गाड़ी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंजन के बारे में।
यहाँ से बोनट ओपन करते हैं और देखते हैं इस गाड़ी के इंजन। यह गाड़ी 1.5 लीटर के पेट्रोल इंजन के साथ आती है, जो कि 114 bhp के पावर के साथ 114 एन एम टॉर्क का प्रोड्यूस करती है। और माइलेज की मैं बात करूं तो दोस्तों 18 से 20 तक की ये गाड़ी आपको माइलेज अच्छी खासी दे देती है। काफ़ी वैल्यू फॉर मनी गाड़ी। तो दोस्तों इसी के साथ अब थोड़ा जान लेते हैं इस गाड़ी की डायमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। तो इसका लेंथ आपको मिलेगा पैंतालीस सौ पचास एम एम की और विड्थ आपको मिलेगा अठारह सौ एम एम की। उसी के साथ में हाइट की मैं बात करूं तो आपको हाइट मिलने वाला है सत्रह सौ आठ एम एम की हाइट। और व्हील बेस की मैं बात करूं तो आपको सत्ताईस सौ अस्सी एम एम का व्हील बेस मिलने वाला है। देख सकते हैं साइड से कुछ इस प्रकार का kia carens दिखने वाली है, ऑल ओवर लुक्स। तो अब जान लेते हैं इस गाड़ी की प्राइस के बारे में। अभी हूँ मैं मौसा जी किया शोरूम, जिंदल रोड, भगवानपुर, रायगढ़, छत्तीसगढ़ में। यहाँ आपको पड़ेगा तेरह लाख पचास हज़ार ऑन रोड प्राइस। दोस्तों आज के ये वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। चैनल में नए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक शेयर करना मत भूलें। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो एक और नए दिन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।